नवस्कार में खुश्पूर आप देख रहें प्राइम निविस 24 ग्राम परदान ने रोक रखी है मनरे का कर्मियों की मजदूरी आए दिन मजदूर हो रहे हैं परिशान मजदूरी न मिलने से ग्रामीन मनरे का मजदूर में ब्याप्त रोश्ट कुदूर करने के लिए उन्ह मजदूर से आए हुए प्रवासी मजदूरों सहीत अस्थानिय मजदूरों से मनरे के तहट एक तलाब का निर्माण कराने के लिए करीब 130 मजदूरों को तलाब में मिट्टी कारी के लिए लगाया गया था निर्माण कारी पूरा हुए आज एक महीने से जाता हो गया है मजदूरी मांगने पर प्रधान पती राजेंट शुकला आए दिन कोई न कोई बहाना करके अपने दर्वाजे पर आए हुए मजदूरों को बर्गला कर वापस कर भेज देते हैं ये कहते हैं कि मजदूरी सीधा आपके खाते में आएगी बार बार यहां मत आया कीजिए जिसको लेकर ग्रामीर मनरेगा मजदूर एक तिन प्रधान पती ललनन पांडे को रोक कर अपनी बात रखने का प्रयास किया लेकिन उन्होंने ये कहते हुए पला ज़ार दिया कि अभ अब तक कई बार इंटर लोकिंग का निर्मार करने के लिए पैसे आये हैं लेकिन वहां पर खड़ंचा लगवा कर ही उस कारी को वहीं पर छोड़ दिया गया है वहीं हाल है कि नाम सेंटर का भी है उसमें ना बैठने के फरनीचर से है और ना ही एक भी स्टिलिंग फैन कुछ भी नजर नहीं आ रहा है यही हाल है गाउं की सडकों का भी है तोधकपूर से लेकर खंडोली तक सडकों पर कई जगा मरमत कार होना था लेकिन कहीं न कहीं कुछ भी कारी नहीं हुआ है बरसात की दिनों में कई जगा ग्राम सभा की कई सडकों के मोडों पर खड़े बड़े बड़े गड़े पड़े हैं जिनमें पानी भढ़ जाता है और लोगों को आने जाने में काफी दिक्कोतों का सामना करना पड़ता है। Prime News 24 के लिए सुल्तानपूर से ब्यूरो चीफ राहूल मिस्रा के साथ अभी शेक्तिवारी की रिपोर्ट। रिपोर्ट। जो आपना चोता है नर्यगा के हैं आपको अदो